वेल्केम टेक्वेटर गुरू मैं आपका अफिकास आपने में चनलर फिर सौथ करता हूं तो आज हम बात करेंगे आइटिय कोपा कि आपके जो समेश्टर के एक्जाम है और डियाइडू को जो आपके इंपॉर्टन्ट स्लेबस है उसके बारे हम बात करेंगे तो आपका और किस पकार के आपको मौक टेस्टेस हम आपको ब मताने वाले तो इसके आपको कौनगों पर आपको मिल जाएगा तो दोनों दिखालना बहुत असान हो जाएगगा अगा जाने को सब्क्राइब कर लें आपको काफी इंपोर्टन्ट वीडियो मिलने वाली है डेली और वार्ट्थर नमबर मैंने आपको दे दिया इसलिए कि अगर आपको वीडियो को मिस हो रही है अगर आपको नॉटिप्रिशन नहीं मिली तो आम उसको मैसेज कर दें और सारी पी पेपर देंगे तो आपको सब्सक्राइब कोपा कही रहेगा क्योंकि वह भी आपका जो आपका ट्रेट थेओरिया पढ़ किया है वही उसमें आपके एक्जाम के कोस्टन आते हैं बस कोसन थोड़ा हलके रहेंगे आपके मादलब मीडियम जो रहेगा वह नॉर्मल लाएग तो चलिए लेखते हैं यहाँ पर जो सेमेस्टर फर्स्ट हमारे पास है सबसे पहले सेमेस्टर फर्स्ट में जो आपको चैप्टर पढ़ने तो चैप्टर नमबर एक हमारे पास बेसिक हार्डवेर एंड सॉफ्टर है तो यह पहरा चैप्टर हमारे पास बेसिक सॉफ्टर अब इसमें जो टॉपिक आपको पढ़ना है वो हिस्टिय आप कंप्यूटर टाइप सब्सक्राइब कंप्यूटर अप्लिकेशन आप कंप्यूटर कॉंसर्ट ऑफ हाडवेर की वह अभी आपको इस ही चैप्टर की मिलिए बेसिक प्यूटर हाडवेर की तो इससे जितने आपके हिस्टी ओफ है इंपूट आपूट डीवाइस हैं से कंप्यूटर सॉपटर हाडवेर कॉंसर्ट है इसक प्रकार को पर उपको प्ढ़ना है तो मैं चैप्टर 20 लेकर चल इसमें तो इसके बारे हम लोग आपको मॉक्टेस देंगे इसलिए चेप्टर वाइस आपको मॉक्टेस मिलेंगे तो इन टॉपिक को आपको पढ़ना है उसके वाद हमाँ पास है टॉपिक MS-DOS और लाइनेक्स तो इसमें आपका MS-DOS है इंटर्नल डॉस क्या है और पूट डायक्टरी MS-DOS की वाइल काल्ड आप MS-DOS ओपन सोर्स सॉफ्टर का है लाइनेक्स सेल कमांड इस्पेसल करेक्टर इन लाइनेक्स तो यह टॉपिक आपको MS-DOS में पढ़ने है तो इसको आप नोट कर लें एक जिएक का कॉपी भी क्योंकि यह चले बस आपको कहीं मिलने वाला नहीं है कोस्टर नमबर फॉर हमारे पास चैप्टर नमबर फॉर जो हमारे पास वह हमारे पास MS-DOS तो इसमें इंट्रोडेक्शन आप MS-DOS का क्या है MS-DOS की फीचर क्या है Office button MS-DOS क्या है मेन्यू टूल पास क्या है creating and saving किस पर गारत करनी है insert object insert macro creating email merge आपको बनाना है MS-Excel इसमें data type MS-Excel self-referencing क्या है category of function of MS-Excel sorting in MS-Excel और filter in MS-Excel तो यह चीज आपके MS-Excel में आगे भी होगा इसमें validation in MS-Excel chart बनाना data table in MS-Excel private table बनाना है goal seek in MS-Excel और scenarios scenarios in MS-Excel तो यह topic आपके MS-Excel से आपको cover करने है तो आप देश सकते हैं काफी यह ता topic आपके है उसके बाद हमारे पर topic आता है PowerPoint तो इसको आप वीडियो को पॉस्ट करके बिल्कुल note कर ले introduction to PowerPoint है advantage of PowerPoint creating slides लो बनाना है fine tuning presentation good presentation technique open office इमेज प्रोपर्टी इमेज की टाइप editing करना तो यह सारी चीज़ें आपको MS-PowerPoint में पढ़ने हैं और यह important topic आपके इसी इसे लेटेड आपके question मिलेंगी उसके आपके चेप्टर आता है एक database का तो इसमे database information है overview of popular database system आपके कौन से है rules of designing a good table integrity rules and constraints in a table relationships in tables introduction to various type of queries these uses and designing access report of form macros in MS access तो यह question आपके database later पूशे जाएंगे उसके आपके topic आता है semester first में networking का इसमें आपका है computer network यह topic आपका बढ़ा है क्योंकि इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी client server, peer-to-peer concept, concept of proxy server, firewall server, network topologies का है network component, cable, wireless, Bluetooth, OSI layer तो यह topic आपको लगबग सारी चीज़ें में cover करने पढ़ेंगे तो आप दे सकते हैं यह topic आपका बढ़ा है network security, dhcp, server, internet तो इसके आपको question में आपको provide कराऊंगा सभी chapter के एक है introduction to internet, www, web browser, internet server, search engine, domain name, email का है, video chatting का है, vip का है, social media का है तो आपको सभी के question मिलेंगे उसके वाद आपका है cloud storage, internet security, web designing, web server, static, web page, introduction to HTML, various tags आपको HTML के पढ़ने हैं मैं आपको बताएं rating for minorities के mock test आपको पढ़ा है, CSS, apply CSS content, open source, CMS और web authoring tool तो इसने आपको internet के topic में पढ़ने हैं तो आप दे सकते हैं काफी लंबा topic है आपका, खाली internet का, तो इसने topic आपको पढ़ने है, और most important topic है आपका internet तो इसको जिरू अच्छे से पढ़ने आगे बढ़ते हैं, अब हमाँ पास semester 2 के है paper, ये था आपको semester 1 में इतना चीज़े आपको पढ़ने हैं, दोनों exam को अगर आपको प्लियर करना तो इतने आपको topic cover करने पढ़ने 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 अच्छे से, तो सारे मैं class लगा रहा हूँ, और लड़ी मैंने सब्सक्राइब करते हैं, तो यहां से अब आपका chapter अलग होता है semester 2 क्योंकि इसमें आपको java script मिलता है, तो java script मैं आपको क्या क्या पढ़ना है, algorithmic, flowchart, web server, feature of web server, programming language है, compiler based programming language, interpreter based programming language, introduction to java script, java script event क्या, java script data type, special character in java type, string in java type, operator in java type, math function, control statement, loops and function, लंबा topic है और important topic है, तो इसके ही मैं आपको mock test provide करा रहा हूँ, प्रीस आप चैनल पर देखें, आपको vba के java script के और c++ के सभी के mock test आपको provide के जाएगे, आगे चलते है, object oriented है, आपके java script में तो array based object oriented है, browser object model है, document model object है, और cookies in java script, तो मैं सभी के topic एक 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 दो दो mock test, जितने पी question मेरे को मिलते जाएगे, सभी topic में आपको mock test provide कराऊँगा, तो कम से कम आपके पास 50-70 mock test की series हो जाएगी, उसके बाद हमाँ आपा topic आता है, visual basic का, जो की most important है, तो इसमें वीबे के shortcut, useful function in vba, data type, vba, arithmetic operator है, compression, quantitation, operator, logical, bitwise, तो इस सारे math के ज condition, load, message, input box, और creating function, तो लगबख सारे यह आपका c, c plus का force है, वो सारे function दिये दिये हैं, लेकिन इसमें लिखने का तरीका है, इसको designing करने का, form को बनाने का, label, button लगाने का, इस सारे चीज़ें इसमें करने परती है, आगे चलते हैं, creating sub routines in vba, creating macros करना है, object content of, काम करना है, event driving program बनाना है, GUI component, properties, VBI control करना है, event बनाना, activist debugging, तो यह सारे चीज़ें आपकी application develop करने में helpful होती है, तो उससे लेटर जो भी आपके question बनते हैं, वो आपको solve करा जाएंगा, और यह important topic आपको आईटे second semester के ग्याम में पढ़ना है, आपको paper में देखने को मिलेगी, उसके बाद मा आपको मैं फिर से बताऊंगा, कोई फायदा नहीं है, तो मैं उसके link video के description में डाल दोगा, जब भी video बनेगी, उसकोई playlist में डाल दोगा, जिससे कि आपको दिक्कर नहीं होगी, basic accounting, method of accounting, तो इसमें accounting के जितने भी topic है, वो यहाँ पर दिए गए, आप देख ले, cash book ratio, description, stock management, वैट, cash, tally, shortcut की, double entry, budget system, तो इस सारे topic आपको tally में important topic जो है, वो यहाँ पर दिए गए, आप इनको जरूर जरूर पढ़े, आपके बाद बूकर दोस्त में टिक कर ले, अगर नहीं है, तो मैं जो जितने भी topic हैं, इनके आपको mock test provide करा हूँगा, उसके बाद scenario है हमारे पा आपको मिल जाकते हैं, उसके आपका e-commerce आता है, जो आपका online business है, most important question है, tally, e-commerce, vb, macro, यह आपके, आपका java script है, आपके second semester के लिए most important है, इसमें आप ज्यादा तर fail होते हैं, introduction to e-commerce, types of e-commerce, scope of e-commerce platform, क्योंकि इनके question जो आपको repeated मिलेंगे, benefit of e-commerce है, types of e-commerce business, mode of payment कितनी है, gateway और general question of e-commerce आपके जो बनते हैं, वो आपको मिलेंगे, उसके आपके बाद चैप्ट पर आता है, cyber security का, introduction to cyber security, threat information, vulnerability, direct service, access control, software development, privacy protection, information security adult, और information technology act, जो होता है, इससे question आपको मिलते हैं, most important chapter है यह भी, इसको भी आपको पढ़ना ही बना है, तो इसने chapter था, आपके दोनों semester, आपका ATI की first semester, second semester में, और आपके DRD के paper में आपको इतने topic पढ़ना है, तो इनको आप note कर लेए, वीडियो को post करके, कहीं पे भी एक जगाँ पे, आपके लिए काफ़ी है, बाकि मैं इनको website पब्लिस कर दूँगा, कल आपको website उसको देख सकते हैं, तो व